मेर से कन्या कुमारी से यहां तक हजारों युवा मिले हैं हजारों युवा मिले हैं और सारे के सारे मुझे कहते हैं हमें BJP के नरेंद्र मोदी जी के हिंदुस्तान में हमें रोजगार नहीं मिल सकता है हमने एंजिनियरिंग की आज हम वोला चलाते हैं उबर चलाते हैं या फिर मजदूरी करते है तो ये आलत इंदुस्तान की है जो गरीब लोग है वो बेरोजगार है उनको रास्ता नहीं दिख रहा उनके सपने पूरे नहीं होते और 5-6 अरबपती है उनको सब कुछ मिल जाता है एरपोर्ट मिल जाते हैं पोर्ट मिल जाते है सडग भी वो ही बनाते हैं खेती भी वो करना चाते हैं इंफ्रस्रक्टर भी वो बनाते हैं टेलेफोन का सिस्टम भी वो चलाते हैं सारा का सारा उनके हाथ में है और इससे देश को बहुत गहरी चोट पड़ रही है तो पहला मुद्धा भारत जोड़ो यात्रा का बेरोजगारी के खिलाफ खड़े होने का है दूसरा मुद्धा और हर किसान मुझे ये कहता है महंगाई बढ़ती जा रही है यहां हमारी माताएं बहने आई हैं सबसे बड़ी चोट इनको पड़ती है आप मुझे बताईए UPA के समें ग्यास सिलिंडर का क्या दाम था क्या दाम था 400 रुपे आज क्या दाम है 1,100 पेट्रोल का क्या दाम था बोड़ी की अज क्या दाम था यहा पत्रोल का यह तो पुरा हिंदुस्तान जानता है मगर आपको एक और सवाल पूचना चाहिए ये जो पैसा आपके जेब में से निकल रहा है सिलिंडर का पैसा, पेट्रोल का पैसा, डीजल का पैसा ये कहां जा रहा है ये किसकी जेब में जा रहा है ये किसके हातों में जा रहा है ये वोही पांच पुंजोपतियों के हात में जा रहा है सारा का सारा धना आपके जेब में से निकाला जाता है किसानों के परिवानों के जेब में से निकाला जाता है और इनी पांच लोगों को दिया जाता है ये दूसरा मुद्धा है इंटरनाशनल मार्केट में तेल के दाम गिरे हैं मगर हिंदुस्थान में तेल के दाम, पेट्रोल के दाम कभी नहीं गिर सकते इस देश में पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते जाएंगे international market में जहां से हम खरीते हैं वहां पर दाम घटते जा रहे हैं और हिंदुस्थान में दाम बढ़ते जा रहे हैं जाइदा किसको उनी दो तीन उध्योग पतियों को अरब पतियों को तो दूसरा मुद्दा महिंगाई का मुद्दा है और इससे सब गरीब लोगों को चोट पहुँचती है किसानों को मजदूरों को छोटे वियापारियों को स्मॉल मीटियम बिजनस चलाते उनको सब को उनकी योजना है डर फेलाने की योजना है नोट बंदी का लक्ष हिंदुस्तान की जनता के दिल में डर फेलाने का था गलत GST छोटे वियापारियों को डराने की योजना है जो आज बेरोजगारी है उससे डर बढ़ता जा रहा है और इस डर का फाइदा सिरफ बीजेपी और RSS को होता है क्योंकि वो इस डर को नफरत में बदलते हैं उनका काम ही डर को नफरत में बदलने का है उनके पूरे-पूरे संगटन यही काम करते हैं देश को बाटने का काम करते हैं नफरत फैलाने का काम करते हैं और डर फैलाने का काम करते हैं और इसलिए भारत जोड़ो यात्रा का तीसरा लक्ष और शाहिद सबसे जरूरी लक्ष देश में जो डर फैलाए जा रहा है नफरत फैलाए जा रही है उसके खिलाफ खड़ा होना भाई और बेनों मैं आपसे पूछता हूँ आपके परिवार में अगर लड़ाई हो भाई भाई से लड़े बेटा पिता से लड़े माता बेटी से लड़े तो क्या उस परिवार को फाइदा मिलता है फाइदा होता है परिवार को कभी ऐसा कोई परिवार है जो बाटा किया जिसमें लड़ाई हुई जिसमें नफरत है और वो आगे बढ़ गया कोई है ऐसा परिवार एक परिवार नहीं मिलेगा आपको तो अगर परिवार को नफरत और हिंसा से फाइदा नहीं होता तो देश को कैसे होगा तो भाई और बेनों देश कमजोर हो रहा है और इस कमजोरी का फाइदा देश के दुश्मन उठाएंगे इस कमजोरी का फाइदा जो देश का भला नहीं चाहते हैं वो उठा रहे हैं इसलिए हमने देश को जोरने की यात्रा कन्या कुमारी से स्रीनगर तक की यात्रा स्रीनगर में तिरंगा फैराने की यात्रा हमने शुरू की है और यह यात्रा स्रीनगर तक जाएगी मैं एक और बात कहना चाहता हूँ देखिए राजिस्तान में महराष्ट्रा में मैं चला और जब मैं आप से मिलता हूँ आप दो नारे इस्तिमाल करते हो सडकों पर एक आप कहते हो राम राम साहे जो मैंने अभी पहले बोला राम राम साहे सही और दूसरा आप कहते हो जे सिया राम सही अब मैं RSS BJP वालों से पूछना चाहता हूँ आप जे श्री हाम बोलते हो मगर आप जे सिया राम क्यों नहीं बोलते हो आपने सीता मा को इस नारे से क्यों निकाला आप में सीता मा का अपमान क्यों करते हो आप हिंदुस्तान की नारी का अपमान क्यों करते हो और मैं उनसे कहता हूँ हे राम नारा का प्रयोग कीजिए जे सिया राम बोलिए क्योंकि यही हिंदुस्तान का राजिस्तान का इतिहास है और इस नारे से इस देश को शक्ती मिलती है सही बात है ना सही बात है ना तो इन्होंने देखिये क्या चालाकी की इनके संगटन में आपको एक महिला नहीं मिलेगी आरे स्विस में एक महिला नहीं मिलेगी आपको ये महिलाओं को दबाते हैं महिलाओं को दबाते हैं ये लोग अपने संगटन में एक महिला को नहीं आने देते इनके जो प्रचारक होते हैं एक महिला नहीं मिलेगी आपको और फिर जो हमारा हमारी जो संस्कृती है जे सिया राम उसको भी ये बदलने की कोशिश कर रहे हैं और सीता मा का आप मान करते हैं तो जब भी आपके पास आते हैं इनसे आप कहो RSS के लोगों से कहो कि ये बंद करें और सीता मा का आप मान ना करें और जे सिया राम बोला करें और हे राम बोला करें और जो राम भगवान ने कहा था जो राम भगवान ने कहा था भाई और बहनो राम ने अन्याए कभी किया कभी किया अपनी जिन्दगी में बगवान राम ने अन्याए क्या बगवान राम ने हिंदुस्तान में हिंसा फेल आई थी क्या नफरत फेल आई थी क्या ना बगवान राम ने सब का आदर किया था गलट GST तो लागू नहीं की थी ना नोटबंदी तो नहीं की थी ना, क्योंकि भगवान राम गरीबों के थे, पांच पुंजया पतियों के नहीं थे, वो किसान के थे, मजदूर के थे, छोटे वियापारियों के थे, और वो सुनते थे, अगर कोई गरीब व्यक्ति उनके पास जाता था, वो सुनते थे, जो गर बह्कट भगवान राम ने किया वह ये लोक टेने झा 10 जो ये करते हूं कि छे कि खिलाफ करते हैं आर पिर नारा लगाते है जै श्रियाराम । ने बहुत भाई चारा कि जो बहुआर राम ने किया था जो इज़त भगवान राम ने हर व्यक्ति को दी थी जो भाईचारा जो मुहपत भगवान राम ने इस देश में फलाई थी वो उनको करना चाहिए नफरत नहीं फलानी चाहिए डर नहीं फलाना चाहिए और सही नारा के प्रयोग करना चाहिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद, नमस्कार, जैहिन